तो जैसा कि हमने हमारे लास्ट वीडियो में देखा था कि जीलेंग ने एक जलते हुए फर्नेस के ऊपर जूनिंग को कई सारी चेन्स से बांधकर रखा हुआ था, जो कि जीलेंग और लूजिंग की फाइट की वजह से एक एक करके टूटती हुई जा रही थी। और जैसे ही वहाँ पर लास्ट वाली चेन टूटी, उसी बीच में लूजिंग ने आकर के जूनिंग को बचा लिया था। लेकिन हमने देखा था कि जीलेंग ने वहाँ पर किसी तरीके का ट्रैप लगाकर रखा था और लूजिंग उस ट्रैप के अंदर फंस गया था। और अब आगे तो हमारी वीडियो की स्टार्टिंग होती है और हम लूजिंग को देखते हैं जो कि उन सभी चेन से लटका हुआ होता है और उसकी हालत बहुत ज्यादा ही खराब होती है। जहाँ पर ये देखकर जिलेंग बहुत ज्यादा ही खुश होता है, इसीलिए वो वहाँ पर हंसते हुए कहता है कि तुम फाइनली मेरे इस ट्रैप में फंसी गए और अब मैं देखता हूँ कि तुम यहाँ पर मेरा क्या कर पाओगे। तो उसकी इस बात को सुनकर जूनिंग गुस्से में कहती है कि मैं समझ गई, तुम्हारा रियल प्लान तो यही था। जिस पर जिलेंग कहता है कि तुमने बिल्कुल ही सही कहा, लेकिन इसमें तुमने भी मेरा साथ दिया है क्योंकि मुझे अच्छी तरीके से पता था कि वो तुम्हें बचाने के लिए जरूर जाएगा, इसीलिए मैंने वहाँ पर भी एक ट्रैप लगाया था। इसीलिए तुम्हारा thanks कि तुम्हारी वजह से वो इस ट्रैप में फंसा, जिस वजह से अब मैं उससे अपना बदला ले पाऊंगा। तो ये सुनकर जूनिंग गुस्से में अपनी नीडल से उसके ऊपर अटैक करती है, लेकिन जिलेंग उनसे बड़ी आसानी से बच जाता है। लेकिन अब जूनिंग उसे किसी भी हालत में नहीं छोड़ना चाहती थी, इसीलिए वो वहाँ पर अपनी कैनन को बाहर निकाल लेती है और उससे उसके ऊपर अटैक करती है, जिसे कि जिलेंग वहाँ पर शील्ड बनाकर रोक लेता है, लेकिन उसकी वजह से वहाँ पर एक ब्लास्ट होता है। तो ये देखकर जूनिंग फिर से उसके ऊपर अटैक करने के लिए जा रही होती है कि तभी वहाँ पर ऊपर खड़े हुए जनरल्स में से एक जनरल उसके ऊपर अटैक कर देता है, जिसकी वजह से जूनिंग वहाँ पर बहुत ज्यादा इंजर्ड हो जाती है। और तभी वहाँ पर वो सभी डीमन जनरल्स आकर के उसे चारों तरफ से घेर लेते हैं, जहाँ पर वो सभी उसे मारने के लिए जा रहे होते हैं कि तभी जिलेंग उन्हें ऐसा करने से रोक देता है, मगर जूनिंग उनकी बातों पर ज्यादा ध्यान न देकर खड़े होते हुए अपनी कैनन को ढूंढने लगती है। जहां पर जिलेंग जूनिंग के पास में आते हुए कहता है कि अभी यहाँ पर सब कुछ खत्म नहीं हुआ है, क्योंकि मैं तुम्हें यहाँ पर पहले धन्यवाद कहना चाहता हूँ कि तुम्हारी वजह से मैं इसे पकड़ पाया और अब इसकी जो कुछ भी हालत है वो तुम्हारी वजह से है, क्योंकि वो तुम्हारे लिए यहाँ पर आया था और अब वो तुम्हारी वजह से ही यहाँ पर मरेगा। जिसके बाद वो वहाँ पर हंसते हुए लूजिंग की चेन्स को तोड़ देता है और उन चेन्स के टूटते ही लूजिंग उस जलते हुए फर्नेस के अंदर गिर जाता है और उसे गिरता हुआ देख करके जूनिंग को वहाँ पर एक जोरदार का शौक लगता है कि आखिरकार ये उसकी वजह से यहाँ पर क्या हो गया। और वहीं हम उस फर्नेस के अंदर लूजिंग को देखते हैं, जिसे कि वहाँ पर अपनी बहन की याद आ रही होती है कि जब वो उससे पॉर्गेटरी माउंटेन में मिला था तब लूजिंग ने उससे कहा था कि वो जल्द ही उसे वहाँ से निकाल कर ले जाएगा और इसके साथ ही में उसे वहाँ पर अपने दोस्तों की भी याद आने लगती है और इन सब के बारे में सोचकर वो वहाँ पर कहता है कि मैं अभी यहाँ पर इतनी आसानी से नहीं मर सकता हूँ, क्योंकि मुझे यहाँ पर अभी अपनों को प्रोटेक्ट करना है, इसीलिए मुझे यहाँ पर और भी ज्यादा पावरफुल होना होगा। और जैसा कि हम सभी को पता है कि लूजिंग की बॉडी एक वेपन है और वेपन को जितनी ज्यादा हीट मिलती है वो उतना ही ज्यादा पावरफुल होता है।
जिस वजह से वो उस फर्नेस की एनर्जी को अब अपने अंदर एब्जॉर्ब करने लगता है और वहीं हम उस फर्नेस के बाहर देखते हैं जहाँ पर जूनिंग अभी भी लूजिंग के बारे में सोच रही होती है। तो ये देखकर वो डिमन जनरल कहता है कि तुम उसकी चिंता मत करो, मैं तुम्हें अभी उसके पास भेज देता हूँ। और ये कहकर वो उसे मारने के लिए जा रहा होता है कि तभी वहाँ पर उस फर्नेस के अंदर से कुछ हलचल होने लगती है, जिसे देखकर वो डिमन जनरल वहाँ पर घबरा जाता है। और वहीं ये देखकर जिलेंग भी शौक होता है और उसे समझ नहीं आता है कि आखिर ये यहाँ पर क्या हो रहा है, इसीलिए वो वहाँ पर उन सभी गार्ड्स को उस फर्नेस के अंदर चेक करने के लिए कहता है। तो ये सुनकर वो सभी डिमन जनरल्स उसे चेक करने के लिए जाने लगते हैं, जहाँ पर वो जा ही रहे होते हैं कि तभी उस फर्नेस के अंदर से तेज रोशनी निकलने लगती है और वो फर्नेस हवा में उड़ने लगता है। तो ये देखकर वो सभी डिमन जनरल्स बिल्कुल ही शौक होते हैं, जहाँ पर ये देखकर जिलेंग को भी इस बात पर यकीन नहीं आता है। और तभी वो सभी डिमन जनरल्स मिलकर उस फर्नेस के ऊपर अटैक कर देते हैं, लेकिन उसका कोई भी फायदा नहीं होता है। और अब वहाँ पर लूजिंग की बारी होती है और वो अपने डीमन डिवाइन फिस्ट के सेकंड मूव का इस्तेमाल करके उन लोगों के ऊपर अटैक करता है, जिसकी वजह से उस फर्नेस के अंदर से तेज आग निकलने लगती है और उस आग में जलकर वो सभी डीमन जनरल्स वहीं पर ही खत्म हो जाते हैं। और अब वहाँ पर जिलेंग की बारी होती है, इसलिए लूजिंग वहाँ पर अपने उस फर्नेस से जिलेंग के ऊपर अटैक कर देता है, जिसे कि जिलेंग वहाँ पर शील्ड बनाकर रोकने लगता है। लेकिन हम देखते हैं कि लूजिंग की पावर से ज्यादा होती है, इसीलिए वो शील्ड वहाँ पर बड़ी आसानी से टूट जाती है। और वहीं उस शील्ड के टूटने के बाद लूजिंग भी बाहर आ जाता है और बाहर आने के बाद जिलेंग को एक जोरदार का पंच दे के पीछे फेंक देता है, जिसके बाद लूजिंग वहाँ पर बिना देर किए अपनी डिमोनिक पावर्स की मदद से अपनी कई सारी स्पिरिट बॉडीज बना लेता है, जो कि जाकर के सीधे जिलेंग के ऊपर अटैक करने लगती हैं। और इन सब की वजह से जिलेंग वहाँ पर एक नुकली सी चीज से जाकर टकरा जाता है, जिसकी वजह से जिलेंग का काम वहीं पर ही खत्म हो जाता है। तो ये देखकर लूजिंग भी वहाँ पर अपने सभी अटैक्स को बंद करके नीचे आ जाता है, जहाँ पर वो नीचे आने के बाद जूनिंग को देखता है और वहीं लूजिंग को ठीक देखकर जूनिंग इमोशनल हो जाती है, इसलिए वो वहाँ पर जल्दी से जाकर के लूजिंग को गले लगा लेती है और वहाँ पर रोने लगती है। तो जूनिंग को वहाँ पर चुप कराने के लिए लूजिंग कहता है कि मुझे लगता है कि मैं यहाँ पर मरने वाला हूँ, क्योंकि तुमने मुझे यहाँ पर बहुत ज्यादा ही टाइटली पकड़ा है, जिस वजह से मैं यहाँ पर सांस नहीं ले पा रहा हूँ। जिसे सुनकर जूनिंग वहाँ पर लूजिंग को छोड़ देती है और फिर लूजिंग को चेक करने लगती है। तो ये देखकर लूजिंग वहाँ पर झूठ बोलते हुए कहता है कि मैं बिल्कुल ही ठीक हूँ, क्योंकि मेरी बॉडी वेपन की तरह मजबूत है, जिस वजह से मुझे ऐसी छोटी मोटी चीजों से कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है, इसीलिए तुम्हें यहाँ पर मेरी चिंता नहीं करनी चाहिए। तो ये सुन करके उसे वहाँ पर शांति मिलती है, जिसके बाद वो दोनों जन वहाँ पर वापस से अपने सभी दोस्तों के पास जाने लगते हैं, जहाँ पर जाते हुए लूजिंग की हालत खराब हो जाती है। तो उसकी इस हालत को देखकर जूनिंग लूजिंग की हेल्प करने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाती है, जिसे कि लूजिंग वहाँ पर पकड़ने के लिए जा रहा होता है कि तभी वहाँ पर जिलिंग पीछे से आकर के अपनी स्वॉर्ड को लूजिंग के आर पार कर देता है, जिसकी वजह से लूजिंग वहाँ पर कुछ भी नहीं कर पाता है। जिसके बाद जिलिंग वहाँ पर जूनिंग के ऊपर अटैक करके उसे पीछे फेंक देता है और उसके बाद वो वहाँ पर एक इविल सी स्माइल देता है और उसकी इस इविल सी स्माइल के साथ में ही हमारा ये वीडियो यहीं पर ही खत्म होता है।
और आई होप कि ये वाला वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा, और अगर आया है तो आप सभी को तो अच्छी तरीके से पता है कि आप सभी को क्या करना है। इसीलिए मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.